Hello my dear friend, you are again welcome to wirelessera, the session of SGP, that means switch gear and protection. तो हम आपको बताना चाहते हैं कि जो हमारा थर्ड चैप्टर है वो भी हमने शुरू कर दिया, जो कि थर्ड चैप्टर हमारा फ्यूज पे रिलेटेड है, जिसका कि हमने पहले वीडियो लेक्चर में फ्यूज के बारे में, फ्यूज की कैरेक्टरिस्टिक, फ्यूज किस पे डिपेंड करता है, एंड देन आफ्टर आपको हमने रिलेशन बताया कि फ्यूजिंग करंट और टाइम में रिलेशन क्या होता है, कैसे डिपेंड होते हैं, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल क्यों होते हैं, ये भी हम आपको कल बताया। कल के वीडियो में हम आपको pre arcing time, arcing time and then आज के वीडियो में हम टाइप ऑफ फ्यूज पढ़ने वाले हैं। तो ये वीडियो बहुत ही बेहद ही मतलब खूबसूरत और कह सकते हैं बहुत ही नॉलेजेबल होने वाला है। तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखिए। अगर लास्ट तक देखते हैं तो I am sure आपको मैं गारंटी दे सकता हूँ कि आपका कंसेप्ट आपको यहाँ पे क्लियर हो जाएगा। तो please watch the video at till the end. So start करते हैं आज का टॉपिक। आज का टॉपिक हमारा होने वाला है कि फ्यूज होता है, फ्यूज का टाइप क्या होता है। तो देखिए हमारा फ्यूज होता है, हम दो टाइप में क्लासीफाई किए होते हैं। एक जो हमारा फ्यूज होता है उसको हम लो टाइप वोल्टेज फ्यूज कहते हैं और दूसरा हाई वोल्टेज टाइप फ्यूज। मतलब दो कैटेगरी में बांटते हैं, एक तो लो और एक हाई वोल्टेज। सबसे पहले हम पढ़ेंगे low voltage type of fuse. Low voltage fuse can be further divided into two part. जो हमारा लो, Low Voltage टाइप का फ्यूज है उसको फिर से हम दो टाइप में बांटते हैं। एक तो हमारा सेमी इनक्लोज रिवायरेबल हो जाएगा और एक कार्ट्रिज टाइप हो जाएगा। तो दो प्रकार के हमारे हो गए, एक सेमी इनक्लोज और कार्ट्राइड्स हमारे टाइप के फ्यूज़ हो गए हैं। तो चलिए एक वन बाई वन हम पढ़ते हैं। सबसे पहले हमारा आ गया semi enclose rewirable fuse. Semi enclose rewirable fuse. तो this, this fuse have one or more strands of fuse wired stretch between terminal and block mounted on a porcelain handle. तो मतलब ये सेमी इनक्लोज होते हैं, मतलब पूरा इनक्लोज नहीं होते हैं, मतलब सेमी इनक्लोज ऐसे कह सकते हैं, मतलब सेमी इनक्लोज होते हैं। और this fuse have one or more strand, इनमें मतलब जो स्ट्रैंड की संख्या है, जैसे हम, आ, फ्यूज़ एक ये ऐसे फ्यूज़ हो गया, इसमें दो मतलब हम वायर का यूज कर सकते हैं, इसको स्ट्रैंड बोलते हैं, एक स्ट्रैंड दो स्ट्रैंड। तो यही बता रहा है कि इसमें एक या एक से अधिक हम स्ट्रैंड का यूज कर सकते हैं। और ये जो होते हैं पोर्सलिन हैंडल से हम बनाते हैं, मतलब इसका जो हम कवरिंग करते हैं वो पोर्सलिन से करते हैं, क्योंकि आप जानते हैं पोर्सलिन जो होता है हमारा नॉन मतलब इंसुलेटर होता है, राइट। उसके बारे में <clears throat> अगर आगे उसके बारे में हमें पढ़े तो जो ये हमारा फ्यूज होता है, this type of fuse are made up to about 500 ampere rated current. मतलब इस फ्यूज जो हम अभी पढ़े, जो सेमी इनक्लोज रिवायरेबल फ्यूज है, जो Low Voltage, Low Voltage पे वर्क करता है, इसका यूज़ हम जो है, इसका रेटिंग जो हमने बताया आपको five hundred, 500 ampere तक करते हैं। But their breaking capacity is generally too low. जो ब्रेकिंग कैपेसिटी होता है वो बेहद कम होता है, ब्रेकिंग कैपेसिटी कम होता है, लेकिन रेटिंग जो होता है हम 500 एम्पियर तक हम कर सकते हैं। देन आफ्टर हम HRC cartridge type fuse को हम पढ़ेंगे। HRC fuse cartridge type fuse को हम पढ़ेंगे। तो HRC cartridge fuse consist of ceramic body. जो ये मतलब हमारा, अ, HRC फ्यूज होता है, जो ये फ्यूज जो होता है वो सीरेमिक बॉडी कंसिस्ट किया होता है। Metal end cap to which are welded fuse, मतलब फ्यूज़ करने के लिए, जैसे कि हमने ऊपर आपको बताया कि हम जो फ्यूज़ यूज करते थे उसमें टीन और लेड का कॉम्बिनेशन होता है, लेकिन ये जो फ्यूज़ होता है H R C cartridge type fuse होता है, इसमें हम सिल्वर का यूज करते हैं या bi metallic current carrying element का हम यूज करते हैं। तो इसका हमने मतलब हम किस किसका यूज किए, आ, हम वेल्डेड फ्यूज़ मतलब फ्यूजेबल सिल्वर का यूज किए या bi metallic current carrying element को यूज़ किए, किसमें, H R C cartridge type fuse में। उसके बाद सेकेंड पॉइंट देखते हैं, the space within the body surrounding the element is completely packed with filling powder, usually quartz, which has excellent arc quenching property. जो हमारा ये एच आर सी फ्यूज है जिसमें हम क्या करते हैं, जो हमारा जो बॉडी होता है सर मतलब चारों तरफ से घिरा होता है, कम्प्लीटली पैक्ड होता है, जिसमें हम पाउडर फिल करते हैं और वो पाउडर का नाम है क्वार्ट्ज पाउडर। क्वार्ट्ज पाउडर की प्रॉपर्टी होती है कि वो आर्क को बहुत ही आसानी तरीके से बुझा सकता है, क्विंच कर सकता है। तो ये हमारा आ, मतलब एच आर सी फ्यूज के बारे में हम पढ़ा। और ये देखिए simple H R C fuse का एग्जाम मतलब फिगर है। ये जो है हमारा मतलब फ्यूज है, देखिए ये जो हमारा कॉन्टेक्ट बॉडी है, फिर से ये सिरेमिक बॉडी, अभी आपने पढ़ा कि जो हमारा एच आर सी फ्यूज होता है वो सिरेमिक बॉडी का बना होता है। और ये फ्यूजिंग एलिमेंट है जो कि सिल्वर का हम मेनली लेते हैं, और ये हमारा ब्रास इंड कैप है और इसमें हमने क्वार्ट्ज पाउडर फिल किया है। तो ये हमारा फिगर हो गया। उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं, the operation of fuse consist of this following step, मतलब ये फ्यूज वर्किंग कैसे करता है। तो सबसे पहले क्या होगा, अगर जब भी ओवर करंट आएगा तो मेल्ट द सिल्वर एलिमेंट. तो सिल्वर एलिमेंट जो हमने बीच में ये एलिमेंट लगाया है, देखिए जो ये हमारा एलिमेंट है फ्यूज एलिमेंट, ये सबसे पहले क्या होगा, मेल्ट होगा, पहले स्टेप में ये मेल्ट होगा। देन सेकेंड स्टेप में वेपोराइज द एलिमेंट, जब मेल्ट होगा तो क्लियर है कि वेपोराइजेशन होगा। वेपोराइजेशन होने के बाद थर्ड स्टेप में क्या होगा, थर्ड स्टेप में creation of high resistance as a result of chemical creation between the silver vapour and filling powder. जो इसमें हमने फिलिंग पाउडर मतलब जो हम इसमें क्वार्ट्ज भरे हैं, जैसे ही वेपोराइज होगा तो इसमें केमिकल रिएक्शन होगा, जिससे कि हमारा जो आर्क डेवलप होगा, आर्क जो डेवलप होगा और वो उस पाउडर कारण बहुत ही आसानी से क्विंच हो जाएगा, मतलब बुझ जाएगा। Finally the arc become quenches. तो हम फ्यूज का यूज कर रहे हैं, फ्यूज का यूज कर रहे हैं और ये हाई मतलब लो वोल्टेज के लिए है, तो लो वोल्टेज के लिए तो क्लियर है कि लो वोल्टेज हो या हाई वोल्टेज हो, आर्क तो डेवलप होगा। तो आर्क को हम बुझाने के लिए इसमें पाउडर का यूज करते हैं, जो कि हमारा पाउडर का नाम क्या है, क्वार्ट्ज। और क्वार्ट्ज पाउडर का यूज करते हैं और उसके पास एक्सेलेंट प्रॉपर्टी होती है कि हम आ, वो आग को बहुत ही आसानी से बुझा देती है। तो यही स्टेप होता है, इस स्टेप का यूज करके हम आग को बहुत ही आसानी से बुझा लेते हैं। उसके बाद the main advantage of I mean cartridge fuse, मतलब जो हम एच आर सी फ्यूज या का कार्ट्रिज टाइप फ्यूज यूज कर रहे हैं उसका मतलब एडवांटेज क्या है। Sorry I don't I know I am pronouncing wrong, but क्या करें, वीडियो ऑन हो गया है, हमारे पास एडिटिंग करने का भी कोई मतलब सुविधा भी नहीं है। इट्स ओके, आप समझ रहे हैं मैं क्या बोल रहा हूँ। हमारा मेन मोटिव आपको समझाना है, ना कि आ, मतलब क्या कहूँ, चलिए समझते हैं, लेट लेट डिस्कस फर्दर। पहला जो मेन एडवांटेज है इस टाइप के फ्यूज़ मतलब कार्ट्रिज टाइप फ्यूज़ का यूज करने से, पहला जो ability to bear high value of short circuit current. इस टाइप के फ्यूज़ अगर यूज करते हैं तो ये बहुत ही हाई वैल्यू के करंट को क्या कर सकते हैं, बियर कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि इसके अंदर हमने पाउडर फिल किया है और जो पाउडर है वो क्वार्ट्ज पाउडर है, जिसका एक्सेलेंट प्रॉपर्टी होता है कि वो क्या करेगा, वो हमारा आर्क को बहुत ही आसानी से क्विंच कर देगा। दूसरा नॉन डेटोरेटिंग, मतलब इस, आ, इस फ्यूज़ का यूज़ करने के बाद हमारा जो मतलब शेप होता है फ्यूज़ का वो मतलब डेटोरेट नहीं होगा, ख़राब नहीं होगा। थर्ड पॉइंट है इसका स्पीड जो होता है वो बहुत ही फास्ट होता है, हाई स्पीड होता है, बहुत ही आसानी से बहुत ही तेज़ी से हमारे आर्क को क्विंच करता है। चौथा जो होता है कंसिस्टेंस परफॉर्मेंस होता है, इसका परफॉर्मेंस लगातार चलता रहता है, रिलायबल इन ऑपरेशन होता है। छठवां इसका मतलब जो हमारा इंपॉर्टेंस है इनवर्स टाइम करेंट कैरेक्टरिस्टिक, जो हमारी ये टाइप का फ्यूज होता है वो टाइम करेंट जो फ्यूजिंग करेंट है वो इनवर्स का रिलेशन होता है। और जो सातवां है low cost compare with other form of equal capacity of fuse. अगर अदर मतलब, सिंपल अगर सिंपल वाला देखें जो सेमी इनक्लोज था, अगर सेम रेट के लेते हैं सेम रेटिंग के तो वो महंगा पड़ेगा, लेकिन हमारा जो H R C cartridge cartridge type fuse है वो जो है सस्ता पड़ेगा। कल के वीडियो में हम हाई वोल्टेज टाइप फ्यूज पढ़ने वाले हैं। तो आज के वीडियो में हमने लो देखा कि जो हम अपना जो टाइप ऑफ फ्यूज है उसको दो दो मतलब इक्वल पार्ट में बांटा, एक जो लो टाइप और एक हाई टाइप। तो आज के वीडियो में हमने लो टाइप के फ्यूज़ को देख लिया, जिसको कि हमने दो जो लो टाइप भी था उसको भी हमने दो टाइप में बांटा था, semi enclose and cartridge type. तो हमने सेमी इनक्लोज भी देखा कि सेमी इनक्लोज का रेटिंग जो होता है 500 एम्पियर तक होता है, और जो हमारे H R C cartridge type fuse होता है इसमें हम फिलिंग पाउडर पाउडर का यूज़ करते हैं, जिसके कि इसका एक्सटिंग्विश मतलब आग को बुझाने की क्षमता जो होती है बहुत ही ज़्यादा होती है। तो दैट्स वाई हम ये दोनों फ्यूज़ को हमने देखा लो वोल्टेज। अगर आपके एग्जाम में आता है कि फ्यूज़ के फ्यूज़ के बारे में समझाइए तो आप बता सकते हैं कि फ्यूज़ होता है दो टाइप का होता है, एक तो लो वोल्टेज एक हाई वोल्टेज। लो वोल्टेज होता है इसको भी दो दो मतलब बराबर भागों में बांटते हैं <laughs> मतलब एक सेमी इनक्लोज हो गया और एक cartridge type. Guys I am shooting this video at the night, मेरी आँख मतलब बंद हो रही है बट आई एम ट्राइंग, क्योंकि I I have taken an challenge, but so that's why I would like to मतलब मैं कैसे भी अपने चैलेंज को पूरा करना चाहता हूँ। So it's okay, let's see. इसके बाद हम फ्यूज़ के नेक्स्ट टॉपिक को पढ़ेंगे जो कि हमारा हाई वोल्टेज फ्यूज़ होने वाला है। सो, अगर वीडियो आपको अच्छा लग रहा है, अगर हमारे मेहनत पे आपको <laughs> क्या कह सकते हैं, अगर लगे कि हम मेहनत कर रहे हैं, हमारे चैनल को शेयर करना चाहिए तो प्लीज़ हमारे चैनल को शेयर कीजिए, ताकि हम जितना भी अपना नॉलेज हम शेयर कर रहे हैं वो और दूसरे को पहुंचे। तो प्लीज़ अगर वीडियो अच्छा लगता है या बुरा लगता है please comment. So last time से थैंक यू सो मच.